लो फ्रेंट्स कैसे हो आप लोग स्वागत है आपको हमारे यूट्यूब चैनल ग्लोबल अर्निंग में और यहां दोस्तों जिन्होंने एवी मोस का टेस्ट नेट जोइन करना मिस कर दिया था उसके लिए एक खुशकरी है और जिन्होंने किया था उनके लिए भी इवी मोस क एक नेम्सार्विस का टेस्ट नेट लाइब हो चुका है जहां पर अपना खुद का डॉमेन नेम या जिसको नेम सर्विस कर सकते हो वो बूक कर सकते हो अभी टेस्टिंग Une तो जिसमें टेस्टिंग पर पाटिसिपेट कर सकते हो ओके इसका ओफिशियल एनाउंस्मेंट इस तरीके से दिया रहेगा आप इसको आपन करोगे तो यहां पर इसका टुइटर पर चले जाओगे और यहां पर इनों ने यह एनाउंस कर दिया है देख सकते हो इविमोस टेस अब इसमें क्या करना होगा कि स्किन चीजों की जरुरत पड़ीगी वह आप ध्यान से सुनिएगा ठीक है और वह सारी चीजों को आपने करना है और आप इसके टेस्ट नेट में जैन हो सकते हो इनके टेस्ट नेट नेम सर्विस में ओके तो वीडियो में पूरा एंड तक बने रहना है जो लोग अभी नए है चैनल में पहली मरतबा आ रहे हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं सब्सक्राइब कर लीजे चैनल को विकॉज यहां पे प्रॉफेटबल और नॉलिजबल वीडियो आपको टाइम टो टाइम मिलता रहता है टेलिग्राम चैनल अगर अभी तक आप ने जोइन नहीं किया है तो टेलिग्राम चैनल जरूर से जरूर जोइन करो दोस्तों विकॉज यह ड्रॉफ से रिलेटेड अपडेट पोस्ट आपको सारे के सारे टेलिग्राम चैनल पर रोजाना मिलते रहेंगे टाइम टो टाइम मिलते रहेंगे आपको यह लोगो चैनल मिल जाएगा इसमें आप जोएन कर लीजिएगा दोस्तों इस टेशनेट में पार्टिस्पेट करने के लिए आपको सबसे पहले एक ब्राउजर की जरुरत पड़ेगी ओके आप सीधे प्रेस्टोर पर आओगे यहां पर आप सर्च करोगे कीवी ब्र कीवी ब्राउजर को आपने औन करना का किवी ब्राउजर को आपको यहां पर टैप करना है जी ping करता की रूट पे जैसे ही मैं क्लिक करूंगा थोड़ा सा डाउन ऐऊंगा तो यहां पर देख लेजिए यहां पर मेंटा मास्टोर अइट्थनवे हैं आपका नहीं रहेगा तो आपको ये add करना पड़ेगा add कैसे करोगे तो उसके लिए मैंने already वीडियो बना रखा है आपको description में वो वीडियो दे दूँगा उसको देखके आप MetaMask का extension यहाँ पे add करके open कर लीजिएगा उसके बाद यहाँ पे आपको password डालना है password डालने के बाद इसको open कर लेना है then आपको फिर क्या करना पड़ेगा एक और tab यहाँ पे open कर लेना है जैसा के मैंने open किया यह chainlist.network तो यह आपको open कर लेना है सबसे पहले open हो जाएगा उसके बाद इसको अपने MetaMask के wallet से इसको connect कर लेना है यह देखे मेरा connect हो गया connect होने के बाद फिर क्या करना है यहाँ पर यह search बार है आपको यहाँ पे EVMO इस तरीके से EVMOS यह देखे testnet आ गया इसको आपने add कर लेना यहाँ add to MetaMask में क्लिक करोगे तो यह add हो जाएगा testnet वाला भी कर लीजिए नीचे mannet वाला है यह वाला mannet है EVMOS सिर्फ है तो इसको भी add कर लीजिएगा ठीक है लेकिन अभी testnet वाला काम में आएगा ओके तो यहाँ पर देखिए मैं add करने के बाद फिर आपको इसमें क्लिक करना पड़ेगा यहाँ पर यहाँ पर क्लिक करोगे क्लिक करने के बाद आपको EVMOS यहाँ पर ढूनना है कि testnet यह देखिए EVMOS testnet जैसा कि आपको दिख रहा है यह देखिए यह है EVMOS का testnet इसको आपने यहाँ पर select कर लेना है अब आपको क्या ज़रुरत पड़ेगी एक और में लिंक दूँगा जिस लिंक को आपने open करना पड़ेगा आपके सामने यह faucet open हो जाएगा तेन आपको क्या करना है Meta mask में जाना है यहाँ पर यह address रहेगा इस address यहाँ पर क्लिक करोगे address copy हो जाएगा address copy करके वापस उसी में आना है यहाँ पर यह लिजिए मैं पटाफर से दिखा देता हूँ वो address यहाँ पर आपको paste करना है ओके address paste कर दिये यहाँ पर I am not robot पर क्लिक करना है हो जाएगा request fund यह दिखे transaction send यहाँ पर आपको यह क्या है यह आपने test net का token लिया है यहाँ पर देखे 0.25 मेरा अभी दिख रहा है थोड़ी ही देर में यह ज्यादा हो जाएगा थोड़ा सा आ जाएगा तो देख लिए 0.25 था अभी 3.5 हो गया तो आपको यह लेना पड़ेगा क्यों क्योंकि अभी आपको transaction करने है उसके थोड़े से charges कटेंगे इतना काम आपका हो गया यहाँ तक आप test net को इसको हटा देते हैं एक और link दूँगा यह देखे यह वाला link इस link को आपने open कर लेना पड़ेगा EVmos name service यहाँ पर आपको कोई भी name सर्च करना है जैसा के मैं यहाँ पर search कर लूँगा अपने channel का ही नाम search करूँगा देखता हूँ के वो मुझे मिलता है के नहीं मिलता है global earning उसके बाद लिखोंगा y t ठीक है यह लिख लिया और आपको यहाँ पर इसे कर लेना होगा search तो मैं इसको desktop mode में कर लेता हूँ desktop mode में सही रहता है search वगरा दिख जाता है तो यहाँ पर मैंने इसको कर लिया दन search पर जाओंगा तो क्या होगा यहाँ पर यह देखिए connect करने को कहा जा रहा है कि आप अपने wallet से इसको connect कीजिए तो इसमें click कर दोगे click करने के बाद इसको connect कर लेना है तो मैं यहाँ पर connect करने के बाद जाता हूँ meta mask पर और यहाँ पर एक transaction आपके सामने आएगा अभी connect नहीं हुआ है ठीक है तो मैं यहाँ पर इसको यह connect पर click किया और थोड़ा सा time लग रहा है तो meta mask मैं यहाँ पर देखिए transaction गया हुआ है इस transaction को जाना है और यहाँ पर इसको सायद के sign in करना पड़ेगा यह देखिए ओहो यहाँ पर connect with meta mask थी है तो इसमें यहाँ पर connect कर लेना है जो भी wallet आप चाहो जितने भी wallet है जिन से आप चाहो कर सकते हो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो available यह बता रहे हैं तो इसको यहाँ पर इस तरीके से click कर देना है फिर एक request का वहाँ पर option आएगा request पर click करना है then meta mask में आके request को confirm कर देना है ओके तो यहाँ पर मैंने confirm कर दिया then फिर से उसी page में जाना है पर दोस्तों यह page देखे बड़ा अजीब दिख रहा है तो यहाँ पर आपको थोड़ी देर के लिए wait करना पड़ेगा इस तरीके से wait कीजिए wait करने के बाद क्या होगा जब यह देखे यहाँ पर थोड़ा सा आपको दिख रहा है यह वाला हो जाएगा complete उसके बाद फिर आपको क्या करना है register पर आपको click कर देना है तो थोड़ी देर के लिए मैं wait करता हूँ अभी one two हो चुका है और यहाँ पर फिर register पर आपको click कर देना पड़ेगा फिर यहाँ पर यह जो register का आपको थोड़ा सा दिख रहा है इसमें आपको click करना है click करने के बाद आपको चला जाना है फिर से मेटा मास्क में मैंने दो बार click कर दिया तो यहाँ पर दो confirmation आ चुके हैं तो दोनों को बारी बारी में कर लूँगा confirm कर लूँगा और इसमें कुछ transaction लग रहे हैं तो वो transaction क्या है कि आपको test net से लग रहा है जो आपने test net अभी claim किया था faucet से वही वाला लग रहा है तो कोई दिक्कत नहीं आपके packet से कुछ भी नहीं जा रहा है ओके दोस्तों तो यहाँ पर आपको क्या करना है test net आपको ज़रूर claim कर लेना है और sorry faucet को भी claim कर लेना है और mobile में थोड़ा सा दिक्कत होएगा तो उसके लिए blame मत कीजिएगा मुझे खुद यहाँ पर दिक्कत हो रहा है उसके बाद यहाँ देखे manage का option आ गया है manage में जाओंगा manage पर click करना है click कर दिये और manage पर click करने के बाद यार क्या क्या दिख रहा है अभी तो दिख नहीं पा रहा हूँ अब थोड़ा सा में देख लेता हूँ बस आपका काम यहाँ पर खतम हो चुका है इस address से आपका एक name यहाँ पर register हो चुका है एक name book हो चुका है जो आपने किया ठीक है तो इस तरीके से आप कर सकते हो mobile में दिक्कत हो रहा है तो आप desktop में करो ज्यादा बेटर रहेगा उसमें ज्यादा अच्छा performance करता है ओके दोस्तों और अगर कोई और browser हो तो मुझे भी suggest किजिएगा तागे मैं बता दूँ अपने channel पर share कर दूँ तो किवी ब्राजर में कर रहा हूँ फिर भी नहीं हो रहा है ओके दोस्तों तो बस ये सब काम कर लीजिए बिल्कुल सिंपल सी है आप कर भी सकते हो mobile में दिक्कत हो रहा है पर फिर भी हो रहा है तो यहाँ पर आपको जो name service मिल रहा है आप इसमें complete कर लीजिएगा जैसा जैसा बता और लास्ट काम बचा है जिसको आपने करना है जिसके आपके reward मिलेंगे एक link दूँगा ये feedback वाला link है तो इस link पर आना है आपको यहाँ पर यहाँ पर क्या करना है email address डालना है enter your web3 username तो आपने कौन सा name आपने select किया है वो नाम यहाँ पर डाल दीजिएगा ठीक है जैसा के मैंने मैं क्या डाल दूँगा मैंने यहाँ पर कौन सा नाम वहाँ पर choose किया था इस तरीके से है global earning okay yt.evns तो जो आपने नाम suggest किया था उसके बाद address जिस address से आपने किया है आपको feedback क्या देना है तो यहाँ पर आपको दे देना है क्या देना मैंने डन यह मैंने दे दिया upload your events web3 username screenshot आपको एक screenshot उसका दे देना है twitter का username, telegram का username आपको submit कर देना है बाकि सब आपका काम हो चुका है एतना ही कर लीजिए उम्मीद करता हूँ आपको पूरा समझ में आ गया होगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नीव अपडेट और नी एरडरोप के साथ तक तक के लिए गुड़ बाई